जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नवंबर माह के पहले सप्ताह के बारे में, यानी एक नवंबर से 7 नवंबर 2021 के धनु राशिफल के बारे में। नवंबर का पहला सप्ताह यानी त्योहारों का सप्ताह धनु राशि के लोगों के लिए कैसा रहेगा, कौन ग्रह कहाँ स्थित होगा और आपकी राशि पर क्या प्रभाव डालेगा, ग्रहों के प्रभाव से आपके व्यापार, व्यवसाय, कार्य क्षेत्र, शिक्षा, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन पर क्या असर पड़ेगा, जानेंगे सभी बातों के बारे में। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बराबर में जो घंटी का बटन है उसे दबा दें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचेगा आप तक सबसे पहले। बात करें इस सप्ताह ग्रहों की स्थिति के बारे में, तो इस सप्ताह मंगलदेव आपके एकादश भाव में विराजमान होंगे और सप्ताह के शुरू में बुधदेव आपके दसम भाव में होंगे और 2 अक्टूबर को बुधदेव तुला राशि में गोचर कर आपके एकादश भाव में विराजमान होंगे और मंगलदेव के साथ युति करेंगे और बुधदेव मंगल के साथ युति कर राजयोग बनाएँगे। गुरु मकर राशि में मार्गी चाल से चलेंगे और आपके दूसरे भाव में विराजमान होंगे। शुक्रदेव पूरे सप्ताह आपकी ही राशि में यानी लगन भाव में विराजमान होंगे। शनि महाराज आपके द्वितीय भाव में विराजमान होंगे और यहाँ गुरु के साथ युति करेंगे। सूर्यदेव पूरे सप्ताह आपके एकादश भाव में विराजमान होंगे और यहाँ मंगल, बुध और सूर्य मिलकर आपके एकादश भाव में त्रिग्रही योग का निर्माण करेंगे और सूर्य बुध के साथ मिलकर बुधादित्य योग भी बनाएँगे। तो यहाँ एक तो राजयोग बनाएँगे मंगल और बुध मिलकर, और बुध और सूर्य मिलकर बुधादित्य योग का निर्माण करेंगे। तो ये जो त्रिग्रही योग बनेगा यह आपके लिए विशेष लाभदायी होगा। राहु आपके छठे भाव में विराजमान होंगे और केतु आपके बारहवें भाव में विराजमान होंगे। बात करें चंद्रमा की स्थिति के बारे में, तो सप्ताह की शुरुआत में चंद्रमा आपके नवम भाव में गोचर करते हुए दसम भाव, एकादश और द्वादश भाव तक गोचर करेगा, यानी इस सप्ताह चार भावों में गोचर गोचर होगा। और बात करें इस सप्ताह के महत्वपूर्ण योग और त्योहारों के बारे में, तो एक नवंबर को रमा एकादशी होगी और दो नवंबर धनतेरस का दिन होगा और इस दिन प्रदोष व्रत भी होगा और त्रिपुष्कर योग का निर्माण होगा, यानी धनतेरस का त्यौहार त्रिपुष्कर योग में बनेगा और त्रिग्रही योग का निर्माण भी होगा।
तीन नवंबर मासिक शिवरात्रि होगी, छोटी दीपावली का दिन होगा और चार नवंबर दीपावली का दिन होगा। पाँच नवंबर गोवर्धन का पूजन होगा और पाँच नवंबर को गज केसरी योग भी बनेगा। छह नवंबर भाई दूज, जो कि भाई बहनों का महत्वपूर्ण त्यौहार है। तो इस सप्ताह में विशेष परिवर्तन आपको देखने को मिलेंगे और यह आपके लिए खास होगा। दो नवंबर मंगलवार को धनतेरस का त्यौहार मनाया जाएगा। पंचांग के अनुसार कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि होगी और इस दिन से ही पाँच दिवसीय दिवाली के त्योहारों की शुरुआत होगी, यानी यह पूरा सप्ताह त्योहारों में निकलेगा। और ऐसा माना जाता है त्रयोदशी तिथि के दिन ही भगवान धन्वंतरी का जन्म हुआ था, इसलिए इस पर्व को धनतेरस कहा जाता है। और धनतेरस के दिन किया गया निवेश भविष्य के लिए लाभकारी साबित होता है। धनतेरस के दिन त्रिपुष्कर योग भी बन रहा है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार त्रिपुष्कर योग में जो भी कार्य किया जाता है उसका तीन गुना फल प्राप्त होता है। कहते हैं कि इस दिन कोई भी बुरा काम करने से बचना चाहिए। धनतेरस के दिन सोना चांदी खरीदना बेहद शुभ माना जाता है। और धनतेरस के दिन यानी दो नवंबर को त्रिग्रही योग बन रहा है, यानी तीन ग्रहों की युति हो रही है। धनतेरस के दिन तीन ग्रहों का शुभ संयोग बन रहा है। सूर्य, मंगल और बुध ग्रह धनतेरस के दिन तुला राशि में गोचर करेंगे। बुध और मंगल मिलकर एक धन योग बना रहे हैं। सूर्य बुध की युति से बुद्धादित्य योग का निर्माण होगा और ज्योतिष शास्त्र में इस योग को राजयोग की श्रेणी में रखा जाता है। मंगल बुध की युति को व्यापार के लिए बहुत शुभ माना जाता है। मंगल बुध यहाँ आपके व्यापार व्यवसाय को आगे बढ़ाने का कार्य करेंगे और बुद्धादित्य योग से छात्रों के लिए अनुकूल परिणाम प्राप्त होंगे। स्मरण शक्ति अच्छी होगी, पढ़ाई में मन लगेगा और प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे लोगों को सकारात्मक परिणाम प्राप्त होंगे। तो ये जो ग्रहों की युति होगी ये आपके लिए मजबूती प्रदान करेगी। धन त्रयोदशी पर पूजा का जो शुभ मुहूर्त होगा शाम पाँच बजकर पच्चीस मिनट से शाम छः बजे तक होगा और प्रदोष काल का जो समय है वो शाम पाँच बजकर उनतालीस मिनट से शाम आठ बजकर चौदह मिनट तक रहेगा। और यह पूरा ही सप्ताह गुरु और शनि की युति में जाएगा, तो गुरु शनि भी यहाँ आपको सपोर्ट करेंगे। गुरु शनि की युति से यहाँ आपको अपने व्यापार व्यवसाय में अच्छी वृद्धि देखने को मिलेगी, लाभ की प्राप्ति होगी और धन में वृद्धि होगी। रुके हुए कार्य बिना किसी व्यवधान के पूर्ण होंगे। तो यह जो सप्ताह होगा, त्योहारों का सप्ताह, आपके लिए सकारात्मक बदलाव लेकर आएगा।
और बात करें चंद्रमा की, जब चंद्रमा आपके नवम भाव में होगा तो नौवां घर बृहस्पति से संबंधित होता है, जो चंद्रमा का परम मित्र है। तो दोनों ग्रहों के लक्षण और सुविधाओं को आप आत्मसात करेंगे। साथ ही आप अच्छे आचरण वाले होंगे, मन से धार्मिक होंगे, तीर्थ यात्राओं से प्रेम करने वाले होंगे, दीर्घायु होंगे और संतान सुख में वृद्धि होगी, धार्मिक कार्यों में गहन रुचि होगी और धन में अच्छी वृद्धि देखने को मिलेगी। तो ये जो समय होगा आपके लिए अनुकूल होगा। और जब चंद्रमा आपके दसम भाव में गोचर करेगा तो दसवां घर हर तरीके से शनि द्वारा शासित होता है और यहाँ आपको लंबी आयु देगा चंद्रमा। और मेडिकल क्षेत्र से जुड़े लोगों को अच्छा फायदा होगा, आपका रुतबा बढ़ेगा और इस दौरान आर्थिक मजबूती आपको मिलेगी, अच्छा धन कमाने में कामयाब होंगे। मेडिकल क्षेत्र से जुड़े लोग, डॉक्टर्स, नर्सिंग स्टाफ से मेडिकल स्टोर करने वाले लोग प्रसिद्धि अर्जित करेंगे और शनि से संबंधित चीजें, व्यवसाय आपके लिए फायदेमंद साबित होंगे। धार्मिक स्थानों पर जा, जाने से, यात्रा करने से भाग्य में वृद्धि होगी। और जब चंद्रमा आपके ग्यारहवें भाव में गोचर करेगा तो धन धान्य में अच्छी वृद्धि होगी, संतान से सुख की प्राप्ति होगी और किसी न किसी कार्य की योजना बनाते नजर आएंगे। हर योजना का संबंध लाभ से अवश्य जुड़ा होगा। प्रत्येक सुख सुविधाओं का आनंद लेंगे। संतान की ओर से सुख की प्राप्ति होगी। व्यापार में अच्छे लाभ मिलेंगे। वाहन आदि का सुख भी प्राप्त होगा। धन संपत्ति के मामले में मजबूती मिलेगी। समाज में मान सम्मान बढ़ेगा। और जब चंद्रमा आपके बारहवें भाव में जाएगा तो यहाँ घर में विचारों में भिन्नता होगी, जिसके कारण स्थिति कुछ तनावपूर्ण हो सकती है। कार्यों में व्यवधान भी हो सकता है, खर्चों में बढ़ोतरी होगी और आलस्य की अधिकता के कारण बने हुए कार्य भी बिगड़ने की स्थिति में होंगे। तो आलस्य को बिल्कुल त्याग दें और वाणी में जितनी मधुरता होगी उतना आपके लिए अच्छा होगा। प्रेमियों के लिए भी यह समय अनुकूल होगा, एक दूसरे को उचित समय देंगे। विवाहित लोगों के बीच मधुर संबंध होंगे और घर परिवार में खुशी का माहौल होगा। दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब, शेयर व लाइक अवश्य करें। जय माता दी दोस्तों।